नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी pharmacology के वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ मैं आपको इस सब्जेक्ट की देने वाला हूँ आपको एक ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग कि आपको फार्मा कैसे पढ़नी है, ताकि फार्मा से रिलेटेड जो भी आपका डर है वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से खत्म हो सके। इस वीडियो को जितना सिंप्लीफाई हो सके उतना सिंप्लीफाई तौर पे मैंने आपकी फार्मा को बनाया है, ताकि आप बिना लोड लिए, अगर आप देखिए जाहिर सी बात है अगर आप सेकंड ईयर में हो तो ऑलरेडी इतने सब्जेक्ट का बर्डन, और उसमें सबसे बड़ा डर अगर रहता है तो वो होता है फार्मा के अंदर बैक का। चालीस नंबर की फार्मा आती है, लेकिन इतना दिमाग खराब होता है इस सब्जेक्ट को लेकर के, क्योंकि कुछ भी पढ़ो याद नहीं होता। सबसे बड़ा फैक्टर ये है, और इतना ब्रॉड सब्जेक्ट है कि कितनी ड्रग्स पढ़ते जाओ समझ ही नहीं आता कि इसमें क्या लिखे, क्या करे, क्या करे, नहीं करे, ठीक है। और जो मीडियम है या मॉडरेट बच्चे हैं उनकी तो वैसे ही हवा टाइट रहती है कि भाई दो महीने पहले एग्जाम से पहले पढ़ते हैं और फिर उसमें भी फार्मा जैसा बड़ा सब्जेक्ट सामने आता है तो बिल्कुल वो टॉलरेट नहीं कर पाते हैं और एक बार तो डिमोटिवेट हो जाते हैं। तो इस वीडियो के एंड तक आपको कहीं ना कहीं फार्मा से रिलेटेड जो भी डर है वो खत्म जरूर हो जाएगा। इसलिए चलिए अपन करते हैं सबसे बड़ा डर और होगा अब खत्म। चलिए तो बात करते हैं अपन की फार्मा क्या है और किस प्रकार से हमको पढ़नी है। तो देखा जाए तो आपके चालीस नंबर की फार्मा आती है यूनिवर्सिटी एग्जाम में। गाइस मैं आपको एक बात बता दूं, फार्मा अपना सब्जेक्ट नहीं है। फार्मा जस्ट आपको एज ए नर्सेज नॉलेज जरूर होना चाहिए हर मेडिसिन का, हर दवाई का, हर प्रेस्क्रिप्शन का, इसलिए फार्मा आपको पढ़नी होती है, इसलिए ही ये सब्जेक्ट चालीस नंबर का है। तो आपको इसको चालीस नंबर के हिसाब से ही पढ़ना है, पहली बात तो ये। इसलिए डरने की जरूरत नहीं है, बस आपको जो मैं बताता हूँ उस पैटर्न को फॉलो करिए, वैसे पढ़िए, आपके लिए फार्मा बहुत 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 ईजी हो जाएगी। और मैं कोशिश करूँगा कि आपके लेक्चर्स भी ले सकूँ। चलिए अपन बांटते हैं अब बिना बात किए कि भाई अगर हम टोटली इस फार्मा को देखें तो हमारे सामने टोटल बारह यूनिट है, और बारह यूनिट्स को अगर मैं आपको एक समराइज फॉर्म में बताऊं तो देखिए सबसे पहली यूनिट होगी और सबसे इंपॉर्टेंट भी वही होगी जिसका नाम होगा फार्माकोडायनेमिक, काइनेटिक और route of drug administration. Okay, ये तीन टॉपिक हम इंट्रोडक्शन के फॉर्म में कुछ टर्म्स है जो हम पढ़ते हैं पहली यूनिट में, और पहली यूनिट आपकी पूरी फार्मा का बेस है, तो जाहिर सी बात है ये इंपॉर्टेंट है। सेकंड यूनिट है जो थोड़ी बहुत आपको टफ लगेगी, कीमोथेरेपी नाम है। ओके, थर्ड है जिसके अंदर हम एंटीसेप्टिक और डिसइंफेक्टेंट के बारे में पढ़ते हैं। हालांकि ये यूनिट मैंने यहाँ पे क्रॉस लगाया है क्योंकि इसे एक ही सवाल बनता है, चार नंबर का बनता है, और वो जो बनता है वो भी मैं आपको बता दूंगा इस वीडियो के अंदर। तो आपको थर्ड यूनिट लगभग लगभग नेग्लिजिबल माननी है कि भाई हमको ये पढ़नी नहीं पड़ेगी। अब फोर्थ यूनिट से सिस्टम वाइज ड्रग स्टार्ट होती है कि भाई सबसे पहले हम gastro intestinal system, GI system की ड्रग्स पढ़ेंगे, फिर फिफ्थ यूनिट में रेस्पिरेटरी सिस्टम की ड्रग पढ़ेंगे, सिक्स यूनिट में यूरिनरी सिस्टम की ड्रग पढ़ेंगे, seventh very important again miscellaneous drugs जो और क्या क्या काम आती है वो सारी हम पढ़ेंगे। एट्थ यूनिट में हम स्किन रिलेटेड ड्रग पढ़ेंगे। यहाँ पे भी मैंने क्रॉस लगा दिया है क्योंकि ये भी यूनिट बहुत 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 रेयरली पूछी जाती है और वैसे इसमें ज़्यादा कुछ है भी नहीं, जो भी होगा आपके ऑलरेडी पहले आ जाएगा। ओके, नाइन्थ यूनिट की देखी जाए again very important nervous system की, और ये आपको परेशान भी करेगी। टेंथ यूनिट देखा जाए तो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, ये यूनिट भी आपको परेशान करेगी। और इलेवंथ अगर देखा जाए तो एंडोक्राइन सिस्टम की ये यूनिट भी आपको परेशान करेगी। नौ, दस और ग्यारह यूनिट भरपूर इसमें मेडिसिन है, भरपूर pharmacology है जो यहाँ से आपको पढ़नी पड़ती है, बहुत बड़ा हिस्सा भी ये कवर करती है। ट्वेल्थ अगेन एक बस एक सवाल, आयुष क्या है, इसका मतलब क्या है, इसके बारे में आपको इसकी फुल फॉर्म जाननी है, इससे ज़्यादा कुछ ही नहीं है। मतलब कि अल्टरनेटिव मेथड्स क्या है, एलोपैथी से अलावा कौन कौन से तरीके हैं वो हम ट्वेल्थ यूनिट से पढ़ते हैं, जो मेरे हिसाब से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट क्वेश्चन क्या आता है वो मैं आपको बता दूंगा। तो यहाँ पे देखा जाए बारह यूनिट में से हमने तीन तो निकाल दिए, एक तो स्किन वाली, आयुष वाली और एक डिसइंफेक्टेंट वाली, एंटीसेप्टिक वाली।
अब देखा जाए नो यूनिट है और नो यूनिट को हमें कैसे पढ़ना है वो सारा पैटर्न, उसके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप यहाँ पे देखिएगा। तो चलिए हम बात करते हैं पहली यूनिट की। गाइस मैं आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं कि जब भी आप फार्मा पढ़े तो पहली यूनिट को जितना अच्छे से पढ़ सकते हैं आप, चाहे यूट्यूब की हेल्प लेकर के पढ़े या फिर किसी के भी अच्छे लेक्चर्स लेके पढ़े, बट फर्स्ट यूनिट बहुत अच्छे तरीके से पढ़नी है। पहला ही सवाल मैं यहाँ पे बता रहा हूँ गाइस, बारह नंबर का सवाल यहाँ से बनता है, फार्माकोकाइनेटिक्स क्या होता है? आपको पता होगा दो चीज़ें होती है, फार्माकोडायनेमिक और काइनेटिक, ठीक है। एक होता है कि ड्रग बॉडी के लिए क्या करती है, एक बॉडी के लिए, ड्रग बॉडी के लिए क्या करती है और बॉडी ड्रग के लिए क्या करती है, ठीक है। तो काइनेटिक्स का मतलब हम पढ़ते हैं कि भाई बॉडी के अंदर ड्रग जब जाएगी तो उसका एब्जॉर्प्शन कैसे होगा, डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा, मेटाबॉलिज्म कैसे होगा और एक्सक्रीशन कैसे होता है। ए डी एम ई, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हो लिखा हुआ है ए डी एम ई, इसको मैं हाईलाइट कर दूँ। ये जो आदमी है ये आपको पढ़ना पड़ता है ए डी एम ई फार्माकोकाइनेटिक्स में, और इसका इंडिविजुअल क्वेश्चन भी आ जाता है कई बार चार नंबर के में कि भाई एब्जॉर्प्शन क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, मेटाबॉलिज्म, एक्सक्रीशन, इसके बारे में शॉर्ट नोट्स लिखो, ज़्यादातर एब्जॉर्प्शन के बारे में आता है, ठीक है। यहाँ पे जो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म है वो भी अलग से कई बार पूछ लेते हैं मेटाबॉलिज्म के अंदर से। ओके गाइस, फार्माकोकाइनेटिक आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना है, ठीक है। बारह नंबर से एक सवाल बनता है। अगला, आपने कहीं ना कहीं Nursingfoundation टॉपिक में रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ा होगा, एक चार्ट पढ़ा होगा कि भाई कौन सी I am drug होती है, कौन सी आई वी होती है, ठीक है, मतलब कि किस किस रूट से हम ड्रग्स they सकते हैं, वो सारा आपने पढ़ा है, ठीक है, कितने डिग्री वगैरह, ये सारा आपने Nursingfoundation में पढ़ा। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एग्जामिनर करता क्या है, खेलता यही है, वो या तो फार्माकोकाइनेटिक देता है या ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन। पिछली बार वाले बच्चों के साथ बहुत बुरा धोखा हुआ था, फार्मा का पेपर थोड़ा बहुत टफ आया था, लेकिन इस बार आशंका यही है कि फार्मा का पेपर टफ नहीं आएगा, और आएगा तो भी यहाँ से बाहर नहीं जाएगा। इसी हिसाब से मैंने इस पेपर का पैटर्न आपके लिए सेट किया है। थर्ड गाइज, मैं आपके लिए कुछ टर्मिनोलॉजी सजेस्ट कर रहा हूँ जो आपको जरूर देख लेनी है, जैसे बायोअवेलेबिलिटी क्या होती है, एडवर्स इफेक्ट क्या है, साइड इफेक्ट का मतलब क्या होता है, फार्माकोडायनेमिक का मतलब क्या होता है, फार्माकोकाइनेटिक का मतलब क्या होता है, डोज और डोजेज में क्या फर्क होता है, मेट्रोलॉजी क्या होता है, पोस्टोलॉजी क्या होता है, थेराप्यूटिक्स का मतलब क्या होता है, एगोनिस्ट एंटागोनिस्ट का मतलब क्या होता है, इडियोसिंक्रेटिक इफेक्ट का मतलब क्या होता है, और बोलस क्या होता है, और सिनर्जी, सिनर्जिज्म क्या होता है। ये सारी चीज़ें जो दो चार चीज़ें हैं, ये टर्म्स आपको कहीं ना कहीं आपके टीचर ने लिखवाई होगी, या फिर कहीं से भी आप पीपीटी की सहायता से या फिर किसी बुक की रेफरेंस की वजह से आप पढ़ सकते हो। क्या होता है, कई बार दो दो नंबर में ये जो टर्मिनोलॉजीज है वो दी जाती है, यहाँ नहीं काम आएगी तो इन फ्यूचर आप पूरी फार्मा पढ़ोगे, मतलब जब आप पूरी फार्मा के हर एक सिस्टम को पढ़ोगे तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें काम आ जाएगी, ठीक है। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि इसको अच्छे से पढ़ना ही है। यहाँ से फर्स्ट यूनिट खत्म होती है, और अगेन बता दूँ फर्स्ट यूनिट बहुत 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 इंपॉर्टेंट यूनिट है, आपको बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़नी है। चलिए अगली बात करते हैं सेकंड यूनिट कीमोथेरेपी। मैं आपको कीमोथेरेपी के अंदर जो ड्रग्स बता रहा हूँ वो सारी बहुत इंपॉर्टेंट है, बट यहाँ पे कुछ मैं आपको ड्रग्स बताऊंगा जो आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़नी है। पहली चीज़ कीमोथेरेपी होती क्या है, उसका क्लासिफिकेशन क्या है, पहला सवाल यह है जो आपको अच्छे से पढ़ना है। एंटीवायरल ड्रग कौन कौन सी है ये आपको अच्छे से पढ़ना है, स्टार मार्क्स लगा लो। एंटी फंगल ड्रग के बारे में आप नॉर्मल जानकारी ले लो, ठीक है। एंटी मलेरियल ड्रग कौन कौन सी है वो आप पढ़ लीजिए, ठीक है। फिर मैक्रोलाइड्स कौन, मैक्रोलाइड्स क्या होती है, ओके। सिफेलोस्पोरिन आप चाहो तो पढ़ लेना, वरना स्किप कर देना, कोई जरूरी नहीं है, okay. Very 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 important anti tubercular drug. हो सकता है कि अब ट्रेंड चल रहा है यूनिवर्सिटी में कि नाम से ड्रग पूछी जाती है, तो आइसोनियाजाइड, रिफाम्पिसिन कुछ नाम से भी आ सकती है, या फिर इनडायरेक्टली वो डॉट्स थेरेपी भी बोल सकता है। तो एंटी ट्यूबरकुलर थेरेपी आपके लिए अगेन इंपॉर्टेंट। और एंटी कैंसरस ड्रग, इसमें से एटीटी जो एंटी ट्यूबरकुलर थेरेपी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, एंटीवायरल इंपॉर्टेंट है, एंटी मलेरियल और एंटी कैंसरस, ये चार ड्रग्स आपको अच्छे से पढ़नी है गाइस। ओके, चलिए आगे चलते हैं अपन थर्ड यूनिट की तरफ, ठीक है। थर्ड यूनिट से पहले मैं आपको बता दूं कि भाई किसी भी ड्रग्स को जब हम लिखते हैं तो उसको लिखने का तरीका क्या होता है। हालांकि फार्मा के लिए मैंने बहुत सारे पहले वीडियो बनाए हैं, उन वीडियोज़ को आप जरूर देखें, एक बार गो थ्रू होए, और हो सके तो कोशिश में नए वीडियोज़ भी बहुत सारे बनाऊंगा। तो पहले आप समझ लीजिए कि सबसे पहले हमें किसी भी ड्रग का इंट्रो लिखना है कि वो ड्रग होती क्या है, फिर उसका क्लासिफिकेशन, ठीक है, क्लासिफिकेशन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। चार नंबर की जो ड्रग आती है उसमें क्लासिफिकेशन लगभग डेढ़ से दो नंबर कैरी करता है। देन आधा नंबर का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है, फिर बाकी जो चीज़ें बची है रोल ऑफ नर्स एक नंबर का, और जो बाकी सब मैंने यहाँ पे लिख रखा है, जैसे फार्माकोकाइनेटिक लिखना है ए डी एम ई के फॉर्म में, indication, contraindication, side effect, dose. Dose हो आपको याद है तो लिखिए, नहीं याद है तो कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। मैं फिर बता रहा हूँ डोज जरूरी नहीं है, बस कुछ पर्टिकुलर ड्रग्स है जिसकी डोज पूछी जाती है वो आपको देखनी है, बाकी डोज इंपॉर्टेंट नहीं है, और रोल ऑफ नर्स आपको अच्छे से पढ़ लेने हैं। तो गाइज मैंने आपके लिए ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि कॉमन रोल ऑफ नर्स कौन कौन से होते हैं जो आप किसी भी ड्रग के अंदर चिपका सकते हो, क्योंकि जो बच्चे हैं भाई जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा होता है उनको कुछ कॉमन मटेरियल चाहिए, और वो वाला मटेरियल भी मैंने आपके लिए कहीं ना कहीं प्रिपेयर किया है ताकि एटलीस्ट आपकी बैक नहीं लगे। ओके, चलिए आगे बात करते हैं अपन थर्ड यूनिट की। अब देखिए, अब जो भी यूनिट आएगी उसमें से एक दो एक दो ड्रग्स ही हम लेंगे। बात करते हैं थर्ड यूनिट में, मैंने ऑलरेडी बोला एंटीसेप्टिक डिसइंफेक्टेंट का क्लासिफिकेशन आप याद कर लेना, बस बहुत ईजी है, और कोई दो तीन डिसइंफेक्टेंट के बारे में आप अच्छे से पढ़ लेना, बहुत है ये इसके बारे में। आगे चलते हैं जीआई सिस्टम, मतलब कि अपने पेट से रिलेटेड जो भी ड्रग्स होती है उसमें आपको सबसे पहली जो ड्रग्स पढ़नी है वो है इमेटिक्स और एंटीमेटिक्स, मतलब कि कौन सी ड्रग्स उल्टी करवाती है और कौन सी ड्रग रोकती है। दूसरा हिस्टामिन। हिस्टामिन पहले नहीं पूछा जाता था यार, लेकिन अभी एक दो साल में कुछ ट्रेंड हो गया है कि हिस्टामिन और एंटी हिस्टामिन पूछे जाते हैं, तो आप ठीक है आप पढ़ लीजिए हिस्टामिन वगैरह क्या होते हैं। बाकी अगर आपको टफ लगे, मेरे को भी बहुत टफ लगते थे तो मैं स्किप कर दिया था। ओके, बात ये है तो इमिटिक्स और एंटीमेटिक्स बड़ी ईजी ड्रग्स हैं और आपको आनी भी चाहिए। तीसरे नंबर पर एंटासिड्स है जो आपको आने चाहिए। एंटासिड हालांकि पूछते एग्जाम में कम है, लेकिन रीज़न ये है कि भाई कहीं ना कहीं आप क्लिनिकल एक्सपोजर में जाते हो तो एंटासिड से जरूर मिलते हो, तो इसके लिए आपके कहीं ना कहीं ये इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं अपन रेस्पिरेटरी सिस्टम की ड्रग की। यहाँ पे एक ही ड्रग का नाम बताऊंगा जिसका नाम या तो ब्रोंकोडायलेटर करके आएगा या एंटी एस्थमेटिक करके आएगा या साल्बुटामोल नाम से पर्टिकुलर ड्रग नाम से आ जाएगा। ओके, ये एक ड्रग पढ़ लीजिए, बहुत है। आगे बात करते हैं यूरिनरी सिस्टम की। यूरिनरी सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे देखिए गाइस डायूरेटिक्स का क्लासिफिकेशन बहुत अच्छे से रट लेना है, क्योंकि डायूरेटिक्स और एंटी डायूरेटिक्स पूछे जाते हैं, डायूरेटिक्स ज़्यादा पूछते हैं। ओके, बात करते हैं आगे कॉलिनर्जिक और एंटी कॉलिनर्जिक। गाइस मैंने यहाँ पे कॉलिनर्जिक एंटी कॉलिनर्जिक को यहाँ लिखा है यूरिनरी सिस्टम में। आप जब भी कॉलिन, आप है ना हर सिस्टम में कॉलिनर्जिक एंटी कॉलिनर्जिक को देखोगे, क्योंकि ये नर्वस सिस्टम से रिलेटेड ड्रग है, ठीक है, तो सारे सिस्टम पे वर्क करती है। तो आपको एक कॉलिनर्जिक और एंटी कॉलिनर्जिक का कंबाइंड फॉर्म पढ़ना है। आपके एग्जाम में पर्टिकुलर सिस्टम वाइज कोई नाम नहीं आता है कि भाई आपको इस सिस्टम की कॉलिनर्जिक एंटी कॉलिनर्जिक कैरेक्टर्स बताने। ओवरऑल ये नर्वस सिस्टम से ही क्वेश्चन उठ के आता है। तो कॉलिनर्जिक एंटी कॉलिनर्जिक एक बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको पढ़ ही लेना है, ये ड्रग कभी नहीं छोड़ोगे। आगे देखिए मैंने यहाँ पे एक एडिशनल ड्रग का नाम ऐड किया है जिसका नाम है एल्कलाइजर्स। क्या होते हैं, कहीं ना कहीं ये आपके हो सकता है कि फ्यूचर एग्जाम्स में पूछ सकते हैं, बाकी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी यहाँ पे यूरिनरी सिस्टम में ये दो ही ड्रग या फिर देखा जाए तो एक ही ड्रग है यूरेटिक डायूरेटिक्स जो इंपॉर्टेंट है।
Miscellaneous drugs seventh unit, very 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 important unit. Drug कौन कौन से सीपीआर और इमरजेंसी में हम यूज करते हैं, हर बार एग्जाम में पूछी जाती है। डी एडिक्शन रिलेटेड ड्रग्स, आप आगे जाओगे साइकेट्रिक पढ़ोगे तब भी इसे पढ़ोगे, आज भी इसे पढ़ना पड़ेगा। डाइसल्फिराम थेरेपी नाम से भी ये क्वेश्चन आ सकता है अगर थोड़ा बहुत आउट पूछा गया। वैक्सीन और सेरा में डिफरेंस क्या होते हैं, एंटीडोट और एंटीवेनम में डिफरेंस क्या होते हैं, ये आपको पढ़ना है। यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊँ तो ये सीपीआर इमरजेंसी की ड्रग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देन एंटीडोट, एंटीवेनम और वैक्सीन एंड सेरा। चलिए आगे चलते हैं अपन। स्किन रहने दो, स्किन की कोई ड्रग्स नहीं पढ़नी है, बहुत कम बार पूछी जाती है, फालतू इतना लोड लोगे, इससे अच्छा पैथो और जेनेटिक पे फोकस करो। Nervous system one of the most important system. और गाइज यहाँ का पहला सवाल मैं आपको हाथ जोड़ के निवेदन करूँगा कि एनसेड्स आप जरूर पढ़ लें, non steroidal anti inflammatory drugs. मेरे हिसाब से मैं आपको शत परसेंट गारंटी दे सकता हूँ कि इस साल आपके एग्जाम में एनसेड्स नाम का क्वेश्चन जरूर आएगा। मैं सालों से इंतजार कर रहा हूँ कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए और मैं हर बार पढ़ाता हूँ लेकिन हर बार नहीं आता है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और NSAIDs one of the most important question आपके इस साल के लिए, अगेन बता रहा हूँ, एनसेड्स पढ़ना ना भूलें। बाकी बात करें तो एनसेड से रिलेटेड ही दर्द निवारक दवाई है, ओपियोइड्स या मॉर्फिन, इसके बारे में आपको अलग से पढ़ लेना। एंटीसाइकोटिक ड्रग्स कौन कौन सी है, आगे जब आप साइकेट्रिक में जाओगे तब भी वापस पढ़ोगे, तो आज अगर पढ़ सकते हो तो अच्छे से पढ़ लीजिए, या फिर आपने थर्ड ईयर के सीनियर से गुजारिश कीजिए कि एंटीसाइकोटिक, एंटी डिप्रेसेंट ये सारी तो पढ़ा दो, ठीक है। आगे बात करते हैं कोलिनर्जिक, एंटीकोलिनर्जिक, खास जोड़ के निवेदन है, ये जरूर पढ़ लेना, हर सिस्टम में काम आती है कोलिनर्जिक, एंटीकोलिनर्जिक। आगे बात करें एंटी कन्वल्जेंट और एनेस्थेटिक ड्रग्स, इसमें जो भी मैंने बॉक्स में कैद की है ये तीनों ड्रग्स बहुत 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 इंपॉर्टेंट है और एनसेड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टेंथ यूनिट की बात करें तो एंटी एंजाइना ड्रग, ठीक है, ये एमआई से रिलेटेड ड्रग्स भी नाम से भी आ सकती है। Anti hypertensive drug very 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 important, anti hypertensive, यहाँ पे मैं अगेन इस पे गोला लगा दूँ ताकि आप इसे अच्छे से पढ़ लो। एंटी कोइगुलेंट्स, इसमें हिपेरिन या वारफेरिन नाम से भी क्वेश्चन आ सकता है। थ्रोम्बोलाइटिक ड्रग कौन सी होती है और प्लाज्मा एक्सपेंडर का मतलब क्या होता है, ये चार नंबर में देखिए आप प्लाज्मा एक्सपेंडर थोड़ा कम पढ़ लेना, थ्रोम्बोलाइटिक थोड़ा कम पढ़ लेना चलेगा, लेकिन ये तीन चीज़ें थोड़ी बहुत ढंग से पढ़ लेनी है आपको। इसमें भी एंटी हाइपरटेंसिव आपको बहुत अच्छे से पढ़नी है। इलेवंथ यूनिट बहुत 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 इंपॉर्टेंट यूनिट, ओरल हाइपोग्लाइसेमिक ड्रग और इंसुलिन। देखिए गाइस बात ऐसी है, आप डायबिटीज मेलाइटस से अपनी मेडिकल सर्जिकल में भी पढ़ोगे, वहाँ पे भी इंसुलिन पढ़ना पड़ेगा, ओरल हाइपोग्लाइसेमिक ड्रग पढ़नी पड़ेगी, तो यहाँ पे आप इसको बहुत अच्छे से पढ़े क्योंकि एग्जाम में बहुत बार सवाल पूछा जाता है इंसुलिन के ऊपर और ओरल हाइपोग्लाइसेमिक ड्रग। ओएचडी का सवाल तो मेटफॉर्मिन नाम से भी आता है कई बार। अगली बात करें तो ओसीपी ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स या फिर ओरल कंबाइंड पिल्स जो ज़्यादा बेटर नेम है, एड्रीनालिन, प्रोस्टाग्लैंडिन, स्टेरॉइड, ये सारे क्वेश्चन है जो आपकी इलेवंथ यूनिट से फेमस है। और यहाँ पे भी बात करें तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड ये और स्टेरॉइड, ये चार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखते हैं इलेवंथ यूनिट, फाइनल यूनिट, जिसमें बस आपको एक ही वर्ड पढ़ना है, आयुष का मतलब। चार नंबर के शॉर्ट्स में पढ़ लेना, शॉर्ट नोट्स में पढ़ लेना, बहुत है। तो ये सारी ड्रग्स है जो आपको मैंने फार्मा में बताई और इससे आपका काम बहुत अच्छे से हो जाएगा। आप चाहे तो यहाँ पे देखिए स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसकी पीडीएफ अपने टेलीग्राम चैनल में आ जाएगी। आप ग्रुप का डिस्क्रिप्शन देखें या कमेंट है जो मैंने पिन कर दी है उसके अंदर टेलीग्राम चैनल की लिंक दे रखी है, आप वहाँ से अपन को फॉलो कर लीजिए क्योंकि वहाँ पे मैं सारे पीडीएफ अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी कोशिश करता हूँ कि भाई यहाँ से आपके कुछ, आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कोशिश करता हूँ कि कुछ ड्रग्स हैं जो आप ढंग से पढ़ पाएँ, तो इसके लिए मैं आपको नोट्स दे दूँ। चलिए, तो thank you so much for watching this video. I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगा। कमेंट करिए, बताइए, और बाकी जो भी सब्जेक्ट की आपकी डिमांड है वो भी आप मुझे बता सकते हैं।